Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने pharmacology में जो हम लोग पढ़ रहे थे autocoids के बारे में, उसका नेक्स्ट लेक्चर और ये लास्ट लेक्चर है इस चैप्टर का, ठीक है ना, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं एंटी हिस्टामाइंस क्या होते हैं और 5 HT antagonist, ठीक है ना। अपने सिलेबस में इसके लिए यहाँ पे मेंशन किया गया है कि इनका क्लासिफिकेशन पढ़ना है, क्लिनिकल यूज पढ़ने हैं और एडवर्स इफेक्ट पढ़ने हैं, ठीक है। तो उन्हीं तीन चीजों पे हम लोग यहाँ फोकस करेंगे। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन समझे कि होते क्या है ये। तो anti histamine सब लोग कहीं ना कहीं वाकिफ है, एलर्जी वगैरह होता है तो सब लोग एक बहुत ही कॉमन सी टैबलेट खाते हो, सिट्रीजीन, है ना, सिट्रीजीन, सेटजीन नाम से, तमाम नाम से आती हैं। तो उसमें जाकर के आप वो देखना, उसमें लिखा होता है anti histamine, ठीक है ना। तो देखो क्या होते हैं antihistamines. Antihistamines are pharmaceutical class of drug that act to treat histamine mediated condition. Histamine जो हमारा रिसेप्टर है वो जो एक्टिवेट हो गया है या हिस्टामाइन की वजह से जो चीज रिएक्शंस हो रही हैं उनको कंट्रोल करने के लिए anti histamine यूज होता है। There are two main classes of histamine receptors, ठीक है, दो मेन क्लासेस है, H1 receptors and H2 receptors, ठीक है। बहुत ध्यान से सुनना, यहां से क्वेश्चन भी उठता है। Antihistamine drug that bind to H1 receptors are generally used to treat allergies and allergic rhinitis. तो ध्यान रखना, antihistamine में जब H1 यानी कि तुम जो सिट्राजिन खा रहे हो, एलर्जी के लिए कोई दवा खाते हो, antihistamine लेते हो, तो वो कौन से रिसेप्टर पे जाके एक्ट कर रहा है? H1 पे जाके एक्ट करता है, ठीक है। Drugs that bind to H2 receptor can treat upper gastrointestinal condition that are caused by excessive stomach acid. यानी कि ये कहीं ना कहीं हमारे पास क्या होते हैं, एंटा एसिड होते हैं। तो H1 और H2 में बहुत क्लियर कट रहना है। H1 हमारे एंटी एलर्जिक हैं और H2 anti acid होते हैं, ठीक है ना। H2 जब ब्लॉक होगा तो एंटा एसिड की तरह बिहेव होता है यहां पर। अब क्लासिफिकेशन ले लें थोड़ा सा हम लोग इसका, तो तीन कैटेगरी तोड़ रहे हैं हम लोग, जैसे कि H1 H2 जो अपनी है, वैसे कई होती है ये, H1 H2 H3 H4 ऐसे होता हुआ चला जाता है। अपने जो क्लिनिकल यूज के लिए सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मानी गई है वो H1 और H2 मानी गई है, ठीक है ना। तो H1 क्या है, these drug competitively antagonize actions of histamine at the H1 receptor. इसमें कुछ बहुत ज्यादा खास नहीं है, ये वो ड्रग्स हैं जो हिस्टामाइन के लिए कॉम्पिटिटिवली फाइट करेंगे, यानी कि हिस्टामिन के एक्शन को कहीं ना कहीं क्या कर रहे हैं, एंटागोनाइज कर रहे हैं। अब इसी में आते हैं सेकंड जनरेशन H1। Actually है क्या, जो फर्स्ट जनरेशन होते हैं वो क्या होते हैं, थोड़े से सेडेटिव होते हैं, उन्हें खा लो तो नींद सी आती है। सेकंड जनरेशन जो है उनको खाने से नींद नहीं आती है।
तो the second generation antihistamine S G S भी कहते हैं, may be defined as those H one receptor blockers marketed after 1980, यानी कि 1980 से पहले जो मार्केटिंग की जा रही थी अभी भी आती है, लेकिन 1980 के बाद जो एच वन हिस्टामाइन का मार्केटिंग हुई है वो सेकंड जनरेशन के लिए हुई है, which है one or more of the following property. क्या क्या प्रॉपर्टी है सेकंड जनरेशन की? Absence of CNS depression property, यानी कि सीएनएस को डिप्रेस नहीं करेंगे, यानी कि इनको खाने के बाद हमको नींद नहीं आएगी, ठीक है ना। बड़ा बीच में एक ऐड भी आता था कि ये सिरप पी लिया तो नींद आ रही है, या कोई दवा खा ली तो नींद आ रही है, तो इसको खाने के बाद नहीं आएगी। Higher H one selectivity, no anticholinergic side effect, यानी कि इनकी सिलेक्टिविटी स्पेशली एच वन के लिए होगी, किसी भी टाइप का एंटीकोलिनर्जिक साइड इफेक्ट नहीं डालेंगे ये लोग। एंटीकोलिनर्जिक पढ़ चुके हैं हम लोग पहले। Additional anti allergic mechanism apart from histamine blockade, इनके पास कुछ और एडिशनल एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी या मैकेनिज्म भी होते हैं, यानी कि कुछ और तरीके से भी ये एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी शो करते हैं एच वन ब्लॉकेज के अलावा, यानी कि एच वन को ब्लॉक करके तो करते करते हैं, कुछ और मैकेनिज्म से भी ये लोग एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी अपनी शो करते हैं। तो अगर हम इसका मोटा मोटा जो मेन क्लासिफिकेशन की बात करें एच वन की, तो एक होते हैं हाईली सेडेटिव, जिनको खाने के बाद बहुत ज्यादा नींद आती है, जैसे कि अपना डाइफिनहाइड्रामाइन, ठीक है ना, प्रोमिथाजिन सुना होगा, डाइफिनहाइड्रामाइन हमारा सिरप वगैरह में होता है, ठीक है ना। देन फेनिरामाइन, ये भी सिरप में पाया जाता है। देन साइप्रोहेप्टाडिन, सिनारीजीन, ये नाम कॉमन सुने होंगे। तो ये जो सिरप होते हैं कुछ जो खांसी वाले होते हैं, जिसको पीने के बाद क्या होता है, नींद सी आती थी। क्लोरफेनिरामाइन पक्का सुना होगा, ठीक है। उसके बाद आ जाए सेकेंड जनरेशन, ये नॉन नॉन सेडेटिव होते हैं, फेक्सोफिनाडीन बड़ा कॉमन है इस समय एंटी एलर्जी में चलता है ये, लोराटिडीन, देन सेट्रिजीन। सेट्रिजीन लेकिन कई बार कुछ लोगों को सेट्रिजीन खाने से कहते हैं नींद सी आती है, बट सेट्रिजीन जो हमारा है वो कहीं ना कहीं सेकेंड जनरेशन का है। एजिलास्टिन और इबास्टिन, ये कॉमन नाम है जो तुमको मार्केट में दिख जाएंगी anti allergic property, anti allergic medicine के तौर पर जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, ठीक है ना। तो highly sedative, moderately sedative, mildly sedative and second generation, ठीक है ना। तो ध्यान रखना ये सारे के सारे यहां से लेकर यहां तक क्या है, फर्स्ट जनरेशन, ठीक है, और ये क्या हमारे पास सेकेंड जनरेशन। क्लियर है? आगे आते हैं, इनके साइड इफेक्ट क्या है। तो साइड इफेक्ट बड़ा कॉमन से हैं, हम सबको ऐसे ही याद हो जाएंगे। सेडेशन, नींद सी आती है, डिमिनिश अलर्टनेस एंड कंसंट्रेशन, हम लोग ध्यान नहीं लगा पाते हैं, खाने के बाद ध्यान हमारा भटकता है, ठीक है। अलर्ट, जो अलर्ट होना चाहिए दिमाग को, वो दिमाग अलर्ट नहीं रह पाता है। लाइट हेडेडनेस, सर हल्कापन सा आ जाता है सर पे। मोटर इनकोऑर्डिनेशन, जो तालमेल बैठाने की हमारे दिमाग की क्षमता होती है वो कहीं ना कहीं इनकोऑर्डिनेशन मोटर, यानी कि वो कहीं ना कहीं बिगड़ जाती है। फटीग, थकान सी लगती है। टेंडेंसी टू फॉल स्लीप, नींद जैसी लगती है। इंपेयरमेंट ऑफ साइकोमोटर परफॉर्मेंस, जो हमारा साइकोलॉजिकल साइकोमोटर यानी कि दिमाग और साइकोलॉजिकल चीजें, थिंकिंग प्रोसेस है, कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रही है।
ड्राइनेस ऑफ माउथ, मुंह सूखता है, अल्टरेशन ऑफ बोवल मूवमेंट, पेट हमारा गुड़गुड़ कर सकता है, यूरिनरी हेजिटेंसी, है ना, टॉयलेट आने में कई बार करता है, दिक्कत सी लगती है, ब्लरिंग ऑफ विजन, धुंधलापन सा आ सकता है, can be ascribe to anticholinergic property. Actually जो ब्लरिंग ऑफ विजन है वो कहीं ना कहीं क्या है, इसकी एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टी होती है ऑफ ओल्डर एंटीहिस्टामिनिक, यानी कि फर्स्ट जनरेशन वालों की होती है। बात बाकी थोड़ी बहुत कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी यानी कि साइड इफेक्ट हमको इनके देखने को मिल जाते हैं, कॉमन से है, ठीक है, सिंपल है, बहुत ज़्यादा वो नहीं है। यूज की बात करें तो एलर्जिक, एलर्जी में सब याद कर लेंगे कौन कौन सी एलर्जी है, rhinitis, urticaria, conjunctivitis, atopic dermatitis, bronchial asthma, anaphylaxis. Anti emetic, emetic मतलब वॉमिटिंग को रोकने के लिए इस्तेमाल आता है, मोशन सिकनेस, ठीक है ना, morning sickness, insomnia, paraesthetic medication, cough, Parkinson, vertigo, acute muscle dystonia. तो कई सारी प्रॉब्लम है जहां पर हम लोग इनका यूज करते हैं। मेन यूज इसका कहां पर है, एलर्जिक कंडीशन में है। क्लियर है बातें, चले आगे, ठीक है। अब H1 की तो बात होगी, H2 जो कि क्या है, एंटी अल्सर्स, जिसको कि हम लोग चैप्टर नंबर 8 जो अपना एंटी अल्सर ड्रग्स है वहां पे भी डिटेल में पढ़ा हुआ है, चाहो तो उसको देख सकते हो, वहां से इसको पढ़ोगे कोरिलेट करके तो दोनों चैप्टर कोरिलेट हो जाएंगे और आंसरिंग करनी आसान हो जाएगी। यहाँ के पॉइंट कुछ वहां लिख सकते हो, वहां के पॉइंट कुछ यहाँ लिख सकते हो। फिर आगे आते हैं, the first H2 blocker was burima, burimide and then metiamide, but both were not found suitable for clinical use. तो सबसे पहले पाए गए H2 ब्लॉकर वो ब्यूरिमामाइड और मेटियामाइड थे, बट इनका क्लिनिकल यूज नहीं था क्योंकि साइड इफेक्ट ज्यादा होंगे, ठीक है। Then cimetidine was introduced in 1977, है ना। अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं और क्लास ट्वेल्थ की केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो वहां पर सिमेटिडीन का जिक्र आया हुआ है, ठीक है। सबसे इंट्रोड्यूस हुआ था 1977 में and it was the first H2 blocker to be introduce clinically. Clinically कि इंसान के ऊपर देंगे और इंसान ठीक होगा, क्लिनिकली हो गया, क्लिनिकल यूज हो गया। उसके बाद आता है रेंटिडीन। रेंटिडीन कहां पाया जाता है, फटाफट बताओ, बहुत ही कॉमन ब्रांड नेम है, जिनटेक, एसिलॉक, है ना, गैस के लिए इस्तेमाल होता है। Then famotidine, roxatidine and many other have been added subsequently, धीरे धीरे इस सीरीज में ऐड होते चले गए। They are primarily used in peptic ulcers. तो H2 का सबसे बड़ा रोल क्या था, अल्सर के केस में इस्तेमाल होता है इनका, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स में इस्तेमाल होता है and other gastric hypersecretory states. सारे टर्म्स बेटा हम लोग पहले क्लियर कर चुके हैं। These are the first class of highly effective drug. ये सबसे पहली क्लास मतलब चॉइस ऑफ क्लास है, इनको हम लोग यूज करते हैं, काफी इफेक्टिव है फॉर एसिड पेप्टिक डिजीज, है ना, जो अल्सर, अल्सर एसिड पेप्टिस यानी एसिड की वजह से होने वाली जो हाइपर एसिडिटी हो जाती है उसकी वजह से होने वाली जो डिजीज है उनको क्योर करने में इसका इस्तेमाल होता है। But have now been surpassed by proton pump inhibitors. But आजकल पीपीआई, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स याद आ रहा है, कर चुके हैं हम लोग। तो कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं इससे ज्यादा इफेक्टिव है, तो इनका इस्तेमाल अब ज्यादा होता है, होता है इनका भी है बट पीपीआई का ज्यादा होता है। तो एच टू anti histamine की बात करें तो सिमेटिडीन, रेंटिडीन, फोमटिडीन, रॉक्साटिडीन और लेफ्यूटिडीन, ये कॉमन कुछ दवाइयां हैं जिनको याद कर लोगे इनकी क्लासिफिकेशन में। इनके एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो वही आता है, माइल्ड, बहुत थोड़ा सा साइड इफेक्ट होता है, सरदर्द हो सकता है, डिजीनेस, चक्कर जैसा लग सकता है, बॉवल, पेट गुड़ गुड़ कर सकता है, मुंह सूख सकता है। रैपिड और हाई डोज अगर आईवी है ना, आईवी लगा दें और बहुत तेजी से बॉडी के अंदर इसको डालें अगर, तो कंफ्यूजनल स्टेट, एक कंफ्यूजन जैसी स्टेट क्रिएट हो सकती है, हेलुसिनेशन हो सकते हैं, कन्वर्जन्स हो सकते हैं, ब्रेडिकार्डिया हो सकता है, ब्रेडिकार्डिया पता है ना, ठीक है, कार्डियक एरिथमिया हो सकता है एंड कार्डियक अरेस्ट हो सकता है। यानी कि बेटा देख रहे हो जितने भी टर्म्स आ रहे हैं पहले हम सारे पढ़ चुके हैं अब, तो वही सारे टर्म्स अब यहाँ पे आ रहे हैं, तो अब अच्छे से हमको याद करना आसान हो जाएगा, इजीली हो जाएगा, ठीक है ना। The CNS effect mostly occur in elderly patient, जो बूढ़े बाड़े पेशेंट होते हैं उनमें ज्यादातर क्या होता है, हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या होता है, अफेक्ट होता है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? नाउ यूज की बात करें तो पेप्टिक अल्सर्स हैं, नॉन अल्सर डिस्पेप्सिया है, bleeding from stress ulcers and erosive gastritis, ulcer से ब्लीडिंग वगैरह हो रही है या गैस्ट्राइटिस से ब्लीडिंग वगैरह हो रही है, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स है जिसे जीआरडी डिजीज, बहुत अच्छे से पढ़े हम लोग डिटेल में इसको, प्रोफाइलैक्सिस ऑफ एस्पायरेशन न्यूमोनिया, ठीक है, और अर्टिकेरिया, इन सब केसेस में हम लोग एच टू एंटागोनिस्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। Now H three antagonist, some selective H three antagonist have been produced, they have not found any clinical utility, इनका बहुत ज्यादा क्लिनिकल यूटिलिटी नहीं है, ठीक है ना। तो हम लोग एच वन और एच टू तक सीमित रहेंगे, एच वन का एंटी एलर्जिक और एच टू का एंटा एसिड। क्लियर है बातें? अब, अब आते हैं हम लोग 5 HT antagonist, ठीक है ना, जो इसको अपोज करेगा या रोकेगा, इसका विरोध करेगा। अब देखो यहाँ पे पहले रिसेप्टर समझना हमें, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ड्रग्स रिसेप्टर के नाम से आने वाले हैं। 5 एच टी रिसेप्टर्स जो हैं ये कई कैटेगरी में हैं, five H T one, five H T two, three, four, five, six, seven, फिर वन के, one A, one B, one C, फिर फर्दर वन का ए अल्फा एट बीटा, इस तरह से रिसेप्टर, सब रिसेप्टर, सब सब रिसेप्टर और उसके भी फर्दर रिसेप्टर है करके, तो कई रिसेप्टर्स के रिसेप्टर्स हैं, ठीक है ना, तो उसके फर्दर क्लासिफिकेशन हो रखी है। तो यहां पर कंफ्यूज नहीं करना, ये मैंने एक मोटा छोटा सा चार्ट समझाने के लिए दे रखा है, ठीक है। Five H T two A, five H T two B, five H T two C, इतना ही नहीं अभी आगे और होते हैं। तो इन किस रिसेप्टर्स पे कौन सा ड्रग अफेक्ट करेगा उस, उसी के हिसाब से क्या होगा, एक्शन आता है हमारी बॉडी के ऊपर। तो देखते हैं अब जरा, क्लासिफिकेशन की बात करें तो मोटा मोटा हम लोग फाइव एच टू और H two H T three की बात कर रहे हैं यहाँ पर, एच टी टू और H T three, four five भी होते हैं, ठीक है, ज्यादातर यूज इनका होता है, ठीक है, तो हम उसका यूज करेंगे। और ये कुछ है हमारे पास नॉन सिलेक्टिव है, नॉन सिलेक्टिव है, किसको जाके रोकेंगे, कुछ सिलेक्शन नहीं है, टू को भी रोक सकते हैं, थ्री को भी, फोर को भी, फाइव को भी, किसी भी रिसेप्टर को जाके ये लोग रोक सकते हैं। जैसे कि इसमें कौन कौन आता है, या ये पार्शियल एगोनिस्ट और पार्शियल एंटागोनिस्ट, उसका सपोर्ट भी करते हैं, विरोध भी करते हैं। एंटागोनिस्ट एगोनिस्ट तो क्लियर है ना बेटा, pharmacology पढ़ रहे हो तो उम्मीद कर रहा हूँ क्लियर होगा। अब ये ergotamine, lysergic acid, two bromo L S D, methysergide, cyproheptadine और सिनारीजीन। यहाँ की बात करें फाइव एच टी टू में तो कैटनसेरिन, रेटेनसेरिन, क्लोजापाइन और रेस्पेरिडोन, ऑन्डेंसिट्रॉन, ऑन्डेंस, ऑन्डेस्ट्रॉन, ग्रेनिस्ट्रॉन, ट्रोपिस्टिरॉन, पेलेनोसिट्रॉन और रेमोसिट्रॉन, ठीक है ना, थोड़ा सा टंग ट्विस्टर हो जाता है कई बार। तो ये फाइव एच टी टू और five H T three classification आएगा, तो फिलहाल यहां तक दिखाएंगे आप, ठीक है ना। उसके बाद हम जब बात करें यहाँ पर क्लासिफिकेशन, मैंने पहले तरीका बताया, नाम लिख करके दो दो एग्जाम्पल देने हैं, ठीक है ना। अब कौन से देने हैं, वैसे देखा जाए तो जो मैंने टिक किए हैं यहाँ पर, इसमें तो ये ऑन्डेस्ट्रॉन बहुत कॉमन है, वॉमिटिंग वगैरह के लिए इस्तेमाल होता है। यहाँ पे अपना क्लोजापाइन दे सकते हो, रेस्पेरिडोन दे सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे तो एर्गोटामाइन अपना लिख सकते हो, सिनारिजिन, साइप्रोहेप्टाडिन कॉमन पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो एक एक दो दो एग्जाम्पल दे देंगे, क्लासिफिकेशन हमारी कंप्लीट हो जाएगी यहाँ पर। अब हम अगर आगे बात करें इसके कुछ खास ड्रग्स, कुछ खास ड्रग जो इनमें से हमने लिए हैं जो स्पेशली पूछे जाते हैं या उनके बारे में अक्सर क्वेश्चन वहां से बनते हैं, तो कौन कौन से हैं? साइप्रोहेप्टाडिन। अगर जो लोग मेडिकल स्टोर पर बैठते हैं या थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हैं तो उन्हें पता है साइप्रोहेप्टाडिन का यूज हम लोग कई बार किसके लिए करते हैं, भूख बढ़ाने के लिए करते हैं, है ना, जिनको भूख कम लगती है। It primarily blocks five H T two A को ब्लॉक करता है। ये किसे ब्लॉक कर रहा है? एच टी टू ए को receptor, and has additional H one antihistaminic, anticholinergic and sedative property. इसके अलावा इसकी एच वन antihistaminic, एंटीकोलिनर्जिक और सेडेटिव प्रॉपर्टी भी रखता है ये, ठीक है, तो थोड़ा सा स्पेशल हो जाता है। Non five H T antagonistic uses, यानी कि फाइव एच टी को ब्लॉक ना करते हुए जो यूज दिखाता है एंटी प्लूराइटिस, एंटी एलर्जिक और इंक्रीज एपेटाइट, भूख बढ़ाता है, ये इसका सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है आजकल। और फाइव एच टी antagonist की तरह यूज करते हुए, मतलब अगर उसकी तरह से यूज करें तो क्या क्या कर रहा है, carcinoid and post gastrectomy dumping syndrome, ठीक है ना, पोस्ट गैस्ट्रेक्टोमी डंपिंग सिंड्रोम, ये क्या होता है? पोस्ट गैस्ट्रेक्टोमी यानी कि जब पेट काट के निकाल दिया जाता है तो हम जो खाना खाते हैं वो बहुत जल्दी जल्दी क्या होता है, आंतों से होता हुआ आगे निकल रहा होता है, तो उसकी वजह से डंप, खाना एक तरह से हमारा क्या हो रहा है, डंप हो रहा है करके सीधा जाकर के आंतों में पहुंच रहा है, तो उसकी वजह से होने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें इसको हम लोग यूज करते हैं। एंटागोनाइजिंग पेरिस्पास्म और ऑर्गेज्मिक डिले, ठीक है ना। ये क्या पेरिस्पास्म क्या होता है, long erection of penis, penis बेवजह काफी लंबे समय तक खड़ा हुआ है, इरेक्ट हो रखा है, ठीक है ना। उस केस में क्या होता है, उसकी जो मसल्स हैं डैमेज हो सकती हैं, ठीक है। या ऑर्गेज्मिक डिले, ऑर्गेज्मिक डिले मतलब पेनिस को एक टाइम के बाद इजैकुलेट कर देना चाहिए, बट वो इजैकुलेट नहीं कर पा रहा है। साइड इफेक्ट में क्या क्या है, drowsiness, dry mouth, confusion, ataxia, weight gain, ये सारे इसके क्या है, साइड इफेक्ट है, ठीक है। ये स्पेशल ड्रग बेटा जो तीन चार करा रहा हूं इनको करना है तुमको अलग से। अर्गोटामाइन की बात करें तो इसके एडवर्स इफेक्ट में क्या क्या है, nausea, vomiting, abdominal pain, muscle cramps. ये सारे टर्म्स बेटा पुराने पढ़ चुके हैं तो बार बार नहीं एक्सप्लेन कर रहा या कर दूं, चलो कर देता। नॉइजिया, नॉइजिया मतलब जी मिचलाना, वॉमिटिंग उल्टी आना, एब्डोमिनल पेन पेट में दर्द हो सकता है पेट वाले हिस्से में, मसल्स क्रैम्प, मसल्स क्रैम्प कर सकती है, वीकनेस कमजोरी आ गई, Paresthesia, coronary and other vascular spasm, ठीक है ना। जो दूसरे तरीके के स्पास्म में हमारे पास चेस्ट पेन वगैरह तमाम चीजें हैं, are the frequent side effect, ठीक है, बहुत सारे साइड इफेक्ट हैं इसके। कॉन्ट्रा इंडिकेशन की बात करें, these drugs are contraindicated in presence of sepsis. Sepsis मतलब पूरी बॉडी में अगर इन्फेक्शन फैला हुआ है तो हम इस ड्रग का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इस्केमिक हार्ट डिजीज में नहीं करेंगे, पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज में नहीं करेंगे, हाइपरटेंशन में नहीं करेंगे, यानी कि बीपी बढ़ा हुआ है, प्रेगनेंसी में नहीं करेंगे, लिवर एंड किडनी डिजीज में नहीं करेंगे। क्लियर है। अब बात करते हैं कैटेनसेरिन। क्या कैटेनसेराइन, ये क्या है, इट है सिलेक्टिव फाइव एच टी टू। इनके बेटा जो ये चार पांच ड्रग करा रहा हूं जैसे, तो इनके ना ये पक्का याद कर लेना कौन से रिसेप्टर को ब्लॉक कर रहे हैं, ये इनके लिए इंपॉर्टेंट है। Five H T two blocker property, ठीक है, five H T induce vasoconstriction, platelet aggregation and contraction of airway smooth muscles are antagonise, ठीक है ना। तो कौन कौन सी प्रॉपर्टी को ये एंटागोनाइज कर रहा है, वैसोकंस्ट्रिक्शन को, प्लेटलेट एग्रीगेशन को and contraction of airway smooth muscles को, यानी कि जो स्मूथ मसल्स है वो जो कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं उनको क्या कर दे रहा है ये एंटागोनाइज, यानी कि उनका विरोध कर दे रहा है, उनको नहीं होने देगा, ठीक है। Clozapine it is a weak dopaminergic, dopaminergic, ठीक है, एंटागोनिस्ट एंड एंटीसाइकोटिक। बेटा टर्म्स याद आ रहे हैं सारे? <laughs> ये बताओ पहले, ठीक है। तो ये एक वीक डोपामाइन है ना, डोपा, डोपामिनर्जिक मतलब जो डोपामाइन, ठीक है ना, डोपामिनर्जिक एंटागोनिस्ट है ये, ठीक है। एंड एंटीसाइकोटिक है, एंटीसाइकोटिक समझ ही रहे हो, दिमागी वाला है। Is a five H T two A oblique two C blocker, इसका जो रिसेप्टर है वो ये है, Its agonist activity at cerebral 5-HT2A 2C receptor which may account for its efficacy in resistant case of schizophrenia, ठीक है ना। जो इसकी एगोनिस्ट एक्टिविटी है दिमाग में जो रिसेप्टर है five H T two A oblique two C, ठीक है ना, उसके ऊपर जो ये एगोनिस्ट एक्टिविटी करता है, जिसकी वजह से हम लोग इसको साइजोफ्रेनिया के जो रेजिस्टेंट केस होते हैं, जिनके ऊपर दवाइयां असर नहीं कर रही होती, वहां पर हम इसका इस्तेमाल कर पाते हैं। ऑन्डेनसेट्रॉन जो सब बहुत ही कॉमन ड्रग है, वॉमिटिंग के लिए इस्तेमाल होता है। जब कब जो उसके पेशेंट होते हैं जिनको कैंसर वगैरह होता है, कीमोथेरेपी चल रही होती है, तो उनको वॉमिटिंग आती है बहुत ज़्यादा, तो उस केस में इसका इस्तेमाल होता है। It is selective five H T three antagonist controlling nausea, है ना, नॉइजिया कंट्रोल कर रहा है, वॉमिटिंग कंट्रोल कर रहा है। नॉइजिया वॉमिटिंग में डिफरेंस क्या है बेटा? नॉइजिया जी मिचलाना, उल्टी जैसा लगना, वॉमिटिंग उल्टी हो जाना। फॉलोइंग किसके बाद होता है ऐसा? Administration of highly emetic anti cancer drug. जो एंटी कैंसर ड्रग होती है वो हाईली इमेटिक होती है, एंड रेडियोथेरेपी, जो रेडियोथेरेपी वगैरह होती है उसके बाद ना उल्टी वगैरह जैसा लगता है, तब हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो ये चार पांच ड्रग्स जो थी, इनके रिसेप्टर्स याद करने हैं और इनके फंक्शन याद करने हैं, ये पांच पक्के से, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है। आगे आते हैं क्लिनिकल यूज, कोई भी चार पांच अपने याद कर लेंगे, ठीक है। यहाँ मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दे रहा हूँ, जैसे कि, अ, रिसेप्टर, अब देखो ऑन्डिस्ट्रॉन जो जो है अपने पास उसको हम देखेंगे, बाकियों को नहीं देखेंगे। ऑन्डिस्ट्रॉन, ग्रेनिस्ट्रॉन, ठीक है, देन सिसाप्राइड, उसके बाद रेंजाप्राइड है अपने पास, ठीक है। तो ऑन्डिस्ट्रॉन किसे ब्लॉक कर रहा है? Block five H T three receptor को, ठीक है, और decrease nausea, vomiting, nociception and motility, इन चीजों को क्या कर रहा है ये डिक्रीज कर दे रहा है, ठीक है। मेन नॉइजिया वॉमिटिंग रहेगा इसमें। इस तरीके से हम आगे देखें, अगर ये आ गया अपने पास, ठीक है। अब इसी तरीके से हम देखें अगर सब जो रिसेप्टर के सब टाइप्स हैं, जैसे कि five H T one A, ठीक है ना, इसको जब ब्लॉक करते हैं तो एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सब चीजें क्या होती हैं हमारी ब्लॉक होती हैं, जिसको, आ, बिस्पिरॉन ड्रग जो है वो ब्लॉक करता है, ठीक है। Five H T one B migraine और हेडेक को क्योर करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये कुछ सब टाइप्स हैं जिनको अगर हम लोग कंट्रोल करते हैं और कौन सी दवा कंट्रोल कर रही है तो क्या-क्या चीजें हमारी ठीक हो सकती हैं। नॉन इंडिकेशन, किस इंडिकेशन में हमें इसे ब्लॉक करना है और कौन सी दवा, मेडिकेशन का नाम दे रखा है बेसिप्रोन, ठीक है ना। यहाँ पर क्या है, सुमाट्री, आ, सुमाट्री पैटर्न और रिजाली प्लान और जोल्मी, थोड़ा सा नाम गड़बड़ हो रहा है, जोल्मी ट्रिप्टन, ठीक है ना, नाम थोड़ा क्लियर नहीं है, पीडीएफ में क्लियर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये सब टाइप्स हैं कि कौन कौन से सब टाइप्स हैं, थोड़ा सा एक्चुअली मैंने इसको बड़ा किया है तो ये फैल गया है और कुछ नहीं है, ठीक है, देखो छोटा करेंगे तो क्लियर आ जाएगा, जो कि तुमको नोट्स में मिल जाएगा, ठीक है ना, क्लियर कट। तो ये सब टाइप्स हैं कि टू ए टू एफ किसको ब्लॉक करेंगे, क्या चीज़ ठीक होगी, एंजाइटी डिप्रेशन ठीक होगा, कौन सा ड्रग है, ठीक है ना, बसपिरॉन या बसपायरॉन, ठीक है, माइग्रेन हेडेक को ठीक करने के लिए सुमाट्रिप्टन, और फिर उसके बाद बात करें अगर हाइपरटेंशन, ठीक है, फाइव एच टी टू ए इसको ब्लॉक करेंगे तो हमारा हाइपरटेंशन ठीक होता है। कैंटेनसेरिन कौन सा ड्रग है, कैंटेनसेरिन। तो ये ड्रग और उसके यूज हैं और सब टाइप कौन सा किस पे यूज हो रहा है, तो कई सारी चीजें हैं, हमको इसको समझना है, केवल दो चार पांच छह यूज इनके याद कर लेने हैं। सब टाइप के दो चार पकड़ लोगे, यहाँ पर अपना जो ये ऊपर वाले हैं इनके तो स्पेशली सबके अलग अलग से याद कर लेने हैं, ठीक है ना। बात बाकी नॉइज़ वॉमिटिंग है, ऑन्डेस्ट्रॉन जो काफ़ी कॉमन है, फिर ये सब टाइप वाली बात आ जाएगी, एक एक दो दो इसके याद कर लोगे, इसके सब ये सब टाइप वाला रिसेप्टर ब्लॉक होगा तो ये दवाई ब्लॉक करेगी और क्या इफेक्ट आने वाला है। क्लियर है बातें, ठीक है ना। साइड इफेक्ट इसके वही है simple, drowsiness, headache, dry mouth, dizziness and blurred vision. ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब जैसे फाइव एच टी थ्री, इसको कीमोथेरेपी इंड्यूस्ड नॉइजिया, उसको कीमोथेरेपी इंड्यूस्ड नॉइजिया को रोकने के लिए हम फाइव एच टी थ्री को ब्लॉक करेंगे। कौन सी दवा है, ऑन्डेसिट्रॉन, ठीक है, ग्रेनिसिट्रॉन और ट्रोपिसेट्रॉन, सिट्रॉन। बात समझ में आ रही है। अब फाइव एच टी फोर को ब्लॉक कर देंगे तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मोटिलिटी डिसऑर्डर ठीक होगा हमारा। मैक्लोप्रोमाइड जो है मेडिसिन हमारी है, इसको ब्लॉक करने के लिए। तो इस तरीके से ये डिजीज दे रखी है, नीचे दवाइयां दे रखी हैं। क्लियर है। तो यूजेस वगैरह करोगे इसके, ठीक है। तो छोटा सा चैप्टर था, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ था नहीं, तो खास खास चीज़ें हैं। साइड इफेक्ट तीन तीन चार चार याद कर लोगे, क्लिनिकल यूज तीन तीन चार चार याद कर लोगे, क्लासिफिकेशन तो याद करनी ही करनी है, ठीक है ना। तो ये वाला चैप्टर अपना, ये लेक्चर भी खत्म होता है, ये वाला चैप्टर भी अपना खत्म होता है। और पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में, कोई प्रॉब्लम आए ये नंबर मौजूद है आप लोगों के पास, और अच्छे से पढ़ाई करनी है तो ये एप्लीकेशन ऐप मौजूद है, mind nurture ऐप, जो कि प्ले स्टोर पे मौजूद है। और सबसे जरूरी चीज़ जो करनी है अच्छी पढ़ाई के लिए, रिवाइज करना है। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.